देखिए अगला टॉपिक है circular motion of a car on a banked road. इसकी जरूरत क्या पड़ी पहले ये समझ लीजिएगा। हमने जब कहा एक प्लेन रोड थी ऐसे, और प्लेन रोड पे हमने कार को चलाया था, तो कार का जो रिएक्शन फोर्स लग रहा था सेंटर तरफ लग रहा था म्यू आर, और जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा था M V square upon R बाहर की तरफ लग रहा था, है ना। और हमने कहा था देखो भैया अगर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ज़्यादा हो गया तो कार स्किड कर जाएगी, यानी कि बाहर की ओर स्लिप कर जाएगी, है ना। तो यानी कि आपका सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो था वो किसी भी हालत में इस फ्रिक्शनल फोर्स से बराबर हो या छोटा हो, यही कहा था ना हमने। तो यानी कि M V square upon R is less or equal to mu, और आर था एम जी, एम एम कट गया तो V less or equal to root mu g R आया था। तो हमने कहा मैक्सिमम वेलोसिटी जो होनी चाहिए वो म्यू जी आर होनी चाहिए, लेस आर इक्वल टू है ना, यानी इसके इक्वल हो तो मैक्सिमम, उससे कम हो चलेगा, उससे ज़्यादा में गाड़ी स्लिप कर सकती है, यही हमने कहा था ना। अब यहाँ मजबूरी है, ना तो मैं उस जगह का म्यू चेंज कर सकता हूँ, ना तो जी चेंज कर सकता हूँ, ना तो आर चेंज कर सकता हूँ। तो मैं स्पीड की लिमिट डिसाइड कर दूंगा, क्योंकि वहाँ का म्यू जी और आर फिक्स है, हम कुछ नहीं चेंज कर सकते। तो हमने फिक्स कर दिया कि भैया यहाँ स्पीड इतनी होगी। तो हमने कहा स्पीड को बढ़ाना चाहते हैं, तो हमने क्या किया, बैंक रोड बनाई। बैंक रोड मतलब बैंक के अंदर से घुसेड़ दी रोड, सेंट्रल बैंक के अंदर से, स्टेट बैंक के अंदर से, बैंक का हाँ झुकाओ, ऐसे बैंक ऐसे झुका दिया हमने। अब देखो बैंकिंग कैसे की गई समझिएगा ध्यान से। ये अंदर का रोड का वो है और ये बाहर का रोड है। अब देखो ध्यान से, जरा सावधान, ये रोड ऐसे उठी हुई है ना, ऐसे ऐसे उठी हुई है, ये हॉरिजॉन्टल ऐसे उठी हुई है, तो हमने एक तरीके से ये थोड़ा उठी हुई ऐसे दिखा दिया, चलेगा। ये हॉरिजॉन्टल है, ये थीटा उठी हुई दिखा दिया हमने, ठीक है। अब डायग्राम को ध्यान से समझिएगा, ये फर्श है आपकी, ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, ये ध्यान रखिएगा, ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, हम जानबूझ से खींचे दे रहे हैं, ठीक है, मतलब हॉरिजॉन्टल वर्टिकल समझने की कोशिश करिएगा। अब देखो आपकी कार ये है, ठीक, ये कार है। अब इस कार के बारे में देखिए, कार का जो रिएक्शन वेट होगा वो डाउनवर्ड एक्ट करेगा और रिएक्शन फोर्स इसके बिल्कुल परपेंडिकुलर एक्ट करेगा, सही कहा, कैपिटल आर, ठीक है। हमें एक्चुअली हॉरिजॉन्टल वर्टिकल में बांटना पड़ेगा, हमें ये हॉरिजॉन्टल है, ये वर्टिकल है, ये ध्यान रखिएगा। मतलब हम इधर डायरेक्शन में कहीं और नहीं भागेंगे, हम हॉरिजॉन्टल वर्टिकल के बारे में बात करेंगे। जरा समझने की कोशिश करो, इस ये जो एमजी लाइन को अगर ऊपर कर दें तो क्या ये, ये एंगल थीटा था कि नहीं था, और ये एंगल भी थीटा होगा कि नहीं होगा? तो देखिए, देखिए आपका जो आर का कंपोनेंट है एमजी के अपोजिट, वो आर कॉस थीटा होगा। अब एक बात ध्यान से देखिए जरा, इस आर कॉस थीटा के बिल्कुल परपेंडिकुलर जो होगा वो आर साइन थीटा होगा।
क्या ये आर साइन थीटा सेंटर की तरफ नहीं है इसके सेंटर तरफ? यानी कि आपकी बैंकिंग ऑफ रोड की वजह से आपको सेंटर की तरफ एक फोर्स एक्ट कर रहा है R sine theta. Have you got it? अच्छा, ये इसके जस्ट अपोजिट बाहर की तरफ आपका सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एक्ट कर रहा है। अच्छा, एक चीज और, ये कार का जो फ्रिक्शन होगा इस लाइन पे ऊपर की तरफ लगेगा कि नीचे की तरफ लगेगा? हम्म, फ्रिक्शन ऊपर की तरफ लगेगा, क्योंकि कार तो नीचे की तरफ भाग रही है कि कार बाहर की तरफ भाग रही है। कार के स्लिप करने की टेंडेंसी सेंटर के बाहर तरफ है कि अंदर तरफ है? तो, तो मतलब कार इधर इधर भागेगी ना, तो फ्रिक्शन अंदर लगेगा ना, तो फ्रिक्शन इधर लगेगा एफ एफ के, क्यों? अच्छा, इसको अगर हम ऐसे थोड़ा बढ़ा दें तो क्या इसको एफ के नहीं लिख सकते हैं ऐसे? वही तो है आपकी लाइन। क्या ये थीटा ये नहीं होगा? क्या, क्या थीटा से लगा हुआ कंपोनेंट एफ के कॉस थीटा नहीं होगा? अब देखो ध्यान से, आपकी जब रोड लेवल रोड थी तो आपको रोकने वाला केवल फ्रिक्शनल फोर्स था, एम आई राइट? अभी क्या हो रहा है कि जो रोड की बैंकिंग की वजह से जो रिएक्शन फोर्स एक्ट कर रहा है उसका भी कंपोनेंट एक सेंटर की तरफ एक्ट कर रहा है। तो क्या मैं कह सकता हूं सेंटर की तरफ दो फोर्स एक्ट कर रहे हैं? तो अब सेंटर तरफ एक्ट करेंगे तो कार को स्लिप करने से रोकेंगे कि स्लिप होने देंगे? जाओ स्लिप हो जाओ, रोकेंगे ना। तो इसका मतलब कार और स्पीड से चल सकती है, क्यों? यानी अब हम कहेंगे कि अगर विदाउट स्लाइडिंग है तो उसके लिए अंदर की तरफ कितने फोर्स ऐड कर रहे हैं? R sine theta plus F K into cos theta, ये M V square upon R के बराबर होगा। ठीक है, अभी हम बराबर मान के चल रहे हैं, मिनिमम इतना होगा। अगर ये ज्यादा हो जाए तो अच्छी बात है, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। अब देखो आपको सेंटर की तरफ फोर्स ज्यादा लग रहा है ना, तो अभी स्पीड आप बढ़ा सकते हो आराम से। अच्छा, दूसरी बात, ऊपर कितने फोर्स ऐड कर रहे हैं? आर कॉस थीटा, और नीचे कितने ऐड कर रहे हैं? एक यहां भी तो आएगा कंपोनेंट इसका एफ के का, एफ के साइन थीटा, तो यानी ये आएगा is equal to M G plus F K sine theta, equation number two. समझ में बात नहीं आई?
हमें निकालना क्या है, एक्चुअली हमको फ्रिक्शन निकालना है, ठीक है। तो फ्रिक्शन निकालने के लिए हम आर को गायब करने की कोशिश करेंगे। देखो आर को कैसे गायब किया जाए, आर को तो बाद में हम गायब कर लेंगे, ठीक है। देखो ध्यान से, आर को गायब करने का, अच्छा एक मिनट, एफ के को म्यू के इंटू आर ले सकते हैं, एफ के को, तो इसको लिखो, अब बाद में लिखते हैं। देखो मैं एक्चुअली एम को गायब कर देता हूँ, एम जी को अकेले कर दें, है ना। तो इसी क्वेश्चन को अभी यहां मत डालो। अगर मैं इसको लिख दूं R cos theta minus F K sine theta is equal to M G हो जाएगा, इक्वेशन टू आप डाल दें, कोई दिक्कत। अब अगर दोनों को डिवाइड, चूंकि वी निकालना है, दोनों को डिवाइड कर दें तो एम कैंसिल हो जाएगा। तो डिवाइडिंग इक्वेशन वन एंड टू, हमने इक्वेशन वन एंड टू बोला है, वन बाई टू या टू बाई वन नहीं बोला है। आप किसी में से किसको डिवाइड कर दो जो आपके लिए सही हो। तो ये हो जाएगा R sine theta plus F K cos theta upon में आएगा R cos theta minus F K sine theta बराबर M V square upon R into M G, ठीक है। ये जो स्मॉल are है that is the radius of the path और capital R that is the reaction force. देखो एम से एम कट गया, हम एफ के को म्यू के इंटू आर लिखते हैं, तो R sine theta plus hmm, plus mu K into R cos theta upon R cos theta minus mu K into R sine theta is equal to V square upon R G. अच्छा डायग्राम रब कर दें, कोई जरूरत है नहीं। डायग्राम से इतना देखो, मैथमेटिकल तो मारो गोली, इतना क्लियर हो गया कि एक सेंट्रीफ्यूगल को रोकने के लिए मेरे पास दो फोर्स एफ, एफ के कॉस थीटा और एफ और आर साइन थीटा लग रहा है, यानी फोर्स ज़्यादा लग रहा है। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, जब टर्न होता है तो हम क्या करते हैं, सड़क को झुका देते हैं, सड़क को झुका देते हैं और झुका करके सड़क से गाड़ी आप निकाल ले जाओ, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब जरा इस डायग्राम को रब कर दें, थोड़ा सा कैलकुलेशन कर लें, आपका वैल्यू निकल आई। वैल्यू ये प्रूफ नहीं आएगा आपके नीट में, लेकिन इसका फॉर्मूला तो वैल्यू तो आ सकती है ना। तो इधर आ गया V square upon R G is equal to, देखो ध्यान से, आर आर कॉमन लेके कट जाएगा, तो ये आएगा sine theta plus mu K upon cos theta, अच्छा mu K cos theta, cos theta minus mu K sine theta.
अब चूंकि तवज्जो हम देते हैं टेन को, तो इसमें ऊपर नीचे कॉस से डिवाइड कर दो, तो v square upon r g is equal to cos से डिवाइड कर रहे हैं तो आएगा टेन, ये लिखेंगे mu k plus tan theta upon one minus mu k into tan theta. तो v बराबर आएगा r g into mu k plus tan theta upon one minus mu k into tan theta का अंडर रूट। तो ये वेलोसिटी आपकी होगी, ठीक है। और अगर, अगर यहां पर फ्रिक्शन नहीं है, if mu k is equal to zero, अब पता चला कि रोड बहुत चिकनी है और बढ़िया कोई दिक्कत नहीं, तो म्यू के को जीरो कर देंगे तो यहां से जो वैल्यू निकलेगी वो v बराबर आएगी अंडर रूट, जब म्यू के रखो जीरो तो आएगा आर जी टेन थीटा, ठीक है। तो जब स्क्वायरिंग करोगे तो v square is equal to r g tan theta, तो tan theta is equal to v square upon r g, यानी ये आपकी वैल्यू आएगी। अगर रोड चिकनी नहीं है, सॉरी चिकनी है, फ्रिक्शन नहीं है, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जीरो है, तो ये वैल्यू v की होनी चाहिए, ठीक है, और ये थीटा वहां पर होगा, ठीक। तो ये थीटा से डिसाइड कर लिया जाता है, ठीक है, थीटा बराबर tan inverse v square upon r g. तो गाड़ी वाड़ी चलने के लिए क्या करते हैं कि v तो थीटा वहाँ फिक्स होता है, आर वहाँ फिक्स होता है, ये सड़क तो पहले से बन जाती है, तो वो क्या करते हैं v को फिर वहाँ भी फिक्स करते हैं कि आपकी स्पीड इतनी होनी चाहिए, लेकिन वहाँ ज़्यादा हो सकती है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा देख लीजिएगा।